सो हाय फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप swing trading कर सकते हो और क्या होता है swing trading. तो यहाँ पे देखो, मैं आपको दिखाऊं कि swing trading से मैंने लगभग यहाँ पे 50 से साठ हज़ार रुपीज़ कमाए हुए हैं और जो टोटल प्रॉफिट यहाँ पे देखो, टोटल जो मेरी वैल्यू यहाँ पे है 1 लाख से ज़्यादा मैंने यहाँ पे swing trading से कमाए हुए हैं। ये सिर्फ एक अकाउंट का है, इसके अलावा हमारे पास 3 और अकाउंट्स है जहाँ पे हम swing trading करते हैं। सो वेल, ये क्या होता है swing trading, क्या होता है इन्वेस्टिंग, अब पूरा डिटेल में आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। मैं बिल्कुल जीरो लेवल से आपको सिखाऊंगा एंड swing trading क्या होता है और क्या-क्या बेनिफिट्स इसके हैं, क्योंकि भाई बेनिफिट्स बहुत हैं। लाइक आप देखोगे अदर trading में अगर हम कंपैरिजन करेंगे तो काफ़ी बेस्ट आपको यहाँ पे बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं। सबसे बड़ी बात है कि भाई रिस्क हमारा बहुत कम हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, रिस्क हमारा मिनिमाइज हो जाता है। अब इस रिस्क को मिनिमाइज करने के लिए हमें क्या-क्या पॉइंट ध्यान में रखने हैं आगे, तो चलिए मैं आपको आईपैड की स्क्रीन पर ले जाता हूँ, वहाँ पर हम पूरा डिटेल में सीखेंगे कि swing trading क्या होता है, अगर आपको भी swing trading करना है एंड वहाँ पे आप कैसे आपको अपनी मनी को मैनेज करना रहेगा और कैसे स्विंग के अंदर ट्रेड किया जाता है और वेल क्या क्या कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, तो आज की बेसिक वीडियो में आपको सब कुछ सीखने को मिलने वाला है। सो now guys, हम आ चुके हैं अपने आईपैड की स्क्रीन पे। अब यहाँ पे देखो आप, हम डिस्कस करेंगे आज कि swing trading क्या होता है और स्विंग के अंदर हम कैसे पैसा बना सकते हैं। अब नॉर्मली दोस्तों जब हम किसी शेयर की बात करते हैं, swing trading को दोस्तों हम अदर नाम दे सकते हैं शेयर trading. तो मैं नॉर्मली स्विंग आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप swing trading सीखना चाहते हो, करना चाहते हो, तो ओनली आपको शेयर्स में करना चाहिए। इसके अलावा भी फ्यूचर्स में भी हम कर सकते हैं और अदर हमें हमारे पास बहुत से सेगमेंट है जिसके अंदर हम स्विंग कर सकते हैं, बट पॉइंट समझना उसमें ज़्यादा हमारा रिस्क आ जाता है। बट अगर हम शेयर trading की बात करें तो हमारा यहाँ पे एक कैलकुलेटेड रिस्क होता है, ठीक है, हमारा जो रिस्क होता है वो कैलकुलेटेड होता है। और नॉर्मली है कि trading के अंदर हमारा रिस्क ही कैलकुलेटेड होना चाहिए। प्रॉफिट तो हमें ट्रेल करके अच्छा भी बन सकता है, लाइक मैंने भी आपको स्टार्टिंग में दिखाया, एक, एक ही ट्रेड से हमने पचास हजार से ज़्यादा भी बनाया हुआ है स्विंग के अंदर, तो वो चीज़ मैटर करता है। बट पॉइंट ये आता है कि आपकी वहाँ पे कैपिटल कितना लग रहा है। तो मैंने वहाँ पे 110% रिटर्न निकाला था, ठीक है। हालांकि ये आपको नहीं इन्फ्लुएंस करने के लिए नहीं है कि आप जाके सीधा सा आपको trading सीख लेना है, बट पहले आपको पॉइंट समझना है। ट्रेड लेने से पहले आपको प्रॉपर लॉजिकल समझना होगा कि भाई ये swing trading क्या होती है, कैसे काम करती है। अब देखो सबसे पहले दोस्तों जब swing trading की बात करते हैं, अब आपने देखा होगा मार्केट जब भी मूव करता है तो मार्केट एक जिगजैग मोशन में काम करता है, ऐसे मार्केट मूव करता है। तो अगर हमें ये स्विंग 1 हो गया, स्विंग 2, स्विंग 3, स्विंग 4, जब हमें इन स्विंग को प्ले करना होता है, लाइक मैं भी आपको चार्ट पे ले जाके दिखाता हूँ, जब हमें इन स्विंग को प्ले करना होता है, इन स्विंग से पैसा कमाना होता है, मा-, मान के चलो हमने 100 रुपये पे कोई शेयर खरीदा, अगर हमें वो 200 रुपये पे बेचना है तो राइट, तो आपको swing trading से आप उस स्विंग को कैप्चर कर सकते हो। अब चलिए मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ ये चीज़ मैं क्या समझाना चाहता हूँ आपको। लाइक यहाँ पे देखो आप, ये हमने यहाँ पे चार्ट अभी ओपन करके रखा है आपके सामने, वेट इसको प्रोसेस होने देते हैं। अब राइट यहाँ पे देखो हमारे पास ये चार्ट हमने ओपन करके रखा है आईसीआईसीआई बैंक का, ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक का। अब ये स्ट्रेटजी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, ये डेली बेसिस पे यूज़ कर रहा हूँ। और स्विंग में हम जब भी चार्ट देखते हैं तो डे का चार्ट देखते हैं, डेली बेसिस का चार्ट देखते हैं। स्विंग में ये नहीं है कि भाई पाँच मिनट का चार्ट देखा और आप swing trading करने लग गए, ना भाई ना, उसमें आप इंट्राडे कर सकते हो। बट अगर आप long term like one day weekly time frame का चार्ट देखोगे तो उसमें आप एक स्विंग की अच्छी पोजीशन बना सकते हो। अभी देखो इस लेवल से ऊपर क्लोज हुआ वन ज़ीरो टू ज़ीरो, तो यहाँ यहाँ से हमें काफ़ी अच्छी बाइंग मार्केट के अंदर देखने को मिला, लगभग लगभग एट्टी रुपीज़ की हमें यहाँ पे मोमेंटम मिला। तो अगर ये आपको एट्टी रुपीज़ कैप्चर करना है तो हम swing trading की हेल्प से कैप्चर कर सकते हैं। ये होता है स्विंग मोमेंटम। अब पॉइंट ये आता है कि भाई swing trading करने से हमें क्या-क्या फायदे होते हैं और किस तरीके से हम swing trading कर सकते हैं। अब देखो दोस्तों, अब आपको पता ही होगा कि जब हम किसी शेयर्स के अंदर पैसा लगाते हैं तो शेयर्स को हम बाय करते हैं, ठीक है, शेयर को हम बाय करते हैं। दो तरीके के हमारे पास शेयर्स को बाय करने के ऑप्शन होते हैं। लाइक एक तो हमने शॉर्ट टर्म के लिए सोच लिया कि भाई शॉर्ट टर्म प्लानिंग कर रहे हैं, भाई शॉर्ट टर्म के लिए हम शेयर्स को खरीद रहे हैं। एक दूसरा होता है लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म के लिए अलग पोर्टफोलियो बनता है और शॉर्ट टर्म के लिए अलग पोर्टफोलियो बनता है। अब यहाँ पे जब हम बात करते हैं trading की, तो trading में हम किसी भी शेयर के ज़्यादा फंडामेंटल के ऊपर फोकस नहीं करते हैं। पॉइंट नंबर वन कि trading में जब हम बात करते हैं तो हमें ज़्यादा फंडामेंटल एनालिसिस, एनालिसिस नहीं करने की रिक्वायरमेंट है। क्यों नहीं करनी भाई? क्योंकि अगर हम ज़्यादा फंडामेंटली उस शेयर को देखेंगे तब तक वो ट्रेड हमारा मिस हो जाता है। तो इसलिए हम जब trading पर्सपेक्टिव से किसी शेयर की बात कर रहे हैं कि मान के चलो आपने स्विंग में किसी शेयर को खरीदा है और आपने वन वीक के लिए आपका टारगेट है कि भाई मैं वन वीक तक इस शेयर को मैं होल्ड करूंगा या फिर वन वीक तक मेरा अगर टारगेट आता तो ठीक है, नहीं तो मैं वहां पे अपना प्रॉफिट या फिर लॉस जो भी होगा, प्रॉफिट एंड लॉस वो मैं बुक करूंगा। तो स्विंग के अंदर आपको फंडामेंटल नहीं देखने होते ज़्यादा, ठीक है। अब मान के चलो आपने किसी शेयर को देखा तो हम उस पर क्या करते हैं, उसकी हम करते हैं टेक्निकल एनालिसिस। अब टेक्निकल एनालिसिस में आता है कि कोई शेयर ऐसा है जो एक अच्छे सपोर्ट जोन पे आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल, इसमें स्विंग के अंदर बहुत आपको, अ, मतलब कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर कोई शेयर सपोर्ट पे आ रहा है, मान के चलो कोई एक शेयर है लाइक H D F C bank, ठीक है, H D F C bank. अब मान के चलते हैं भाई H D F C bank का जो चौदह हज़ार चौदह सौ का लेवल है, फोर्टीन हंड्रेड का लेवल है, वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। एग्जाम्पल दे रहे हैं हम, ठीक है, स्ट्रॉन्ग क्या है भाई, सपोर्ट जोन है। तो जब मार्केट गिरा चौदह हज़ार पे आया और वहां पे अच्छी एक हमें ग्रीन ग्रीन कैंडल देखने को मिला, हमें पता है कि ये एक अच्छा सपोर्ट जोन है और यहाँ से काफ़ी अच्छा मार्केट बाउंस कर सकता है। तो हम वो जो 50 से 60 पॉइंट का मूव है ना, उसको प्ले करते हैं स्विंग के अंदर। ऑलवेज ध्यान रखना, मतलब फोर्टीन हंड्रेड पे हमने खरीदा तो हम यहाँ पे पाँच से दस परसेंट का, पाँच से दस परसेंट का हम टारगेट एक्सपेक्टेड करते हैं और वन टू टू परसेंट का, यानी एक से दो परसेंट का हम अपना स्टॉप लॉस लेकर के चलते हैं। स्विंग के अंदर कभी भी बड़ा आपको स्टॉप लॉस नहीं लेना और ना ही कभी स्विंग के अंदर भाई बड़ा नुकसान आपका होने वाला है। पॉइंट समझना, स्विंग के अंदर तभी नुकसान होगा आपका अगर आप अपने स्टॉप लॉस के अगेंस्ट जाओगे। मतलब मान के चलो हमने कोई वैल्यू है सौ रुपये पे खरीदा और आपने कहा कि भाई मैं नब्बे रुपये का स्टॉप लॉस लगा रहा हूँ, तो स्विंग के अंदर ध्यान रखना वो जो नब्बे रुपये पे आएगा तो वो आपको ऑटोमेटिकली कट करना होगा, कट करना होगा। अगर नहीं करोगे तो भाई वहां पे लॉस हो सकता है, ठीक है, ये पॉइंट समझना। बट स्विंग के अंदर आपको ये पता है कि भाई जो अच्छी कंपनीज के शेयर्स हैं वो लॉन्ग टर्म में बढ़ने ही वाले हैं, मतलब आपका पैसा कभी भी स्विंग में जीरो नहीं हो सकता, ये तो गारंटी है भाई, जीरो नहीं हो सकता अगर आप सही तरीके से करोगे। अब swing trading मैंने आपको बता दिया कि हम swing trading के अंदर शेयर्स के अंदर trading करते हैं। सो now अब हमें और क्या पॉइंट देखने इंपॉर्टेंट है भाई स्विंग के अंदर। अब देखो एक चीज सबसे पहले कि यहाँ पे हमें मनी को मैनेज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मनी को मैनेज करने का मतलब क्या है, अगर आपके पास वन लाख रुपीज हैं, अगर आपके पास वन लाख रुपीज है तो कभी भी भाई अपने जो टोटल पोर्ट आपका अमाउंट है उसका पाँच परसेंट से ज़्यादा कभी भी एक ट्रेड के अंदर नहीं लगाना है। क्योंकि देखो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी हम मिस कर सकते हैं। अगर हमारे पास वन लाख कैपिटल है और हम अगर पाँच हज़ार रुपीज़ एक ट्रेड में लगा रहे हैं, ठीक है, तो हम एटलीस्ट बीस ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है, बीस ट्रेड कर सकते हैं। अब स्विंग में ये नहीं है जैसे लाइक ऑप्शंस की तरह कि भैया अभी हमने सुबह खरीदा और एक घंटे में प्रॉफिट हो जाएगा, अभी पाँच मिनट में प्रॉफिट हो जाएगा, दस मिनट में प्रॉफिट हो जाएगा, ये काम स्विंग में नहीं होता है। स्विंग में हम ट्रेड को होल्ड कर, करते हैं एक वीक से लेके दो तीन वीक तक, ठीक है, या फिर कभी-कभी तो हम मंथ्स तक भी होल्ड कर सकते हैं। अभी जो मैंने ट्रेड होल्ड किया वो मैंने एक साल होल्ड किया, वन ईयर होल्ड किया और मुझे एक सौ दस परसेंट रिटर्न मिला भाई, एक सौ दस परसेंट रिटर्न। तो मतलब ये चीज़ें भी पॉसिबल है यहाँ पे, ऐसा नहीं है कि पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, बट अच्छी कंपनीज हमें चूज करना होगा, वो आगे आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। बट पॉइंट देखना, अब हमने क्या करना है, पाँच परसेंट मनी मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है स्विंग के अंदर, तो पाँच परसेंट हमने एक ट्रेड में लगा दी। अब मान के चलो भाई बीस में से आपके पंद्रह ट्रेड सही होते हैं, पांच ट्रेड आपके लॉस में जाते हैं, तो जो वो लॉस वाले ट्रेड होंगे तो आपको पाँच परसेंट से भी कम में वो कट करने होंगे। जैसे पाँच हज़ार आप लगा रहे हो तो पाँच हज़ार का फाइव परसेंट से भी आपको कम में वो ट्रेड को एग्जिट कर देना। जो भी आपका लॉजिकल स्टॉप लॉस बनेगा, जो भी आपका स्टॉप लॉस बनेगा वो आपको वहां पे एग्जिट कर देने हैं। अब दूसरा फायदा, यहाँ पे कुछ बेनिफिट्स आपको मिलते हैं स्विंग के अंदर। क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलते हैं? सबसे पहले swing trading के अंदर आपको, आप शेयर्स के अंदर ट्रेड कर रहे हो, यानी शेयर्स को आप बाय कर रहे हो। सबसे पहली बात है कि मार्केट हो या इंसान, जाना ऊपर ही है सबको, ठीक है। जब आप अच्छी कंपनीज को सिलेक्ट करो, यानी बेस्ट कंपनीज को, जब आप बेस्ट कंपनी सेलेक्ट करोगे तो आपको उन जो बेस्ट कंपनीज होती हैं, लाइक एक अच्छी कंपनी जो ब्लू चिप कंपनी है वो गिरी, ठीक है, आपको पता है कि यार ये कंपनी हज़ार रुपये की थी, अब ये हज़ार रुपये से गिर के आठ सौ रुपये आ गई है, बट मुझे पता है कि भाई इस कंपनी ने दो हज़ार जाना ही जाना है, ठीक है, गारंटी नहीं है बट जाना ही जाना है।
जब आपको पता है कि शेयर या शेयर अच्छा ग्रो करेगा तो आप उसमें एक स्विंग ट्रेड कर सकते हो। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई सबसे पहले कि पैनी स्टॉक्स में swing trading मत करना, जो ये 10 20 50 रुपए के शेयर्स हैं इनमें मत करना भाई ट्रेड, कम से कम 100 रुपए से ऊपर वाले शेयर्स में ही आपको swing trading बेस्ट बेस्ट अच्छे कर सकते हो। हालांकि 70-80 रुपीज़ पे भी काफ़ी अच्छे शेयर्स हमें मिल जाते हैं आज की डेट में, बट मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप पैनी स्टॉक्स में जाकर के आप swing trading करो। अब जब मान के चलो किसी अच्छे शेयर में डिप आई तो उस डिप को आप एक अपॉर्चुनिटी की तरह लोगे, ठीक है। जब डिप आई उस शेयर के अंदर तो वहां पे हम एक अपॉर्चुनिटी की तरह उस डिप को लेंगे और फिर उस डिप पे हम क्या करते हैं, बाय करते हैं, ठीक है, छोटा सा स्टॉप लॉस लगा करके। और जब वो स्टॉप लॉस अगर आपका हिट होता है तो आपको उस ट्रेड से निकल जाना है। तभी तो मैंने कहा कि आपको कम से कम 20 ट्रेड की कैपिटल रखनी है, ठीक है, 20 ट्रेड की कैपिटल रखनी है और एक ट्रेड में ही पूरा पैसा झोंक नहीं देना अपना। अगर पूरा पैसा एक ट्रेड में लगा दोगे आप तो कभी-कभी मार्केट में आपको इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी जिनको आप ग्रैब नहीं कर पाओगे, इसलिए ध्यान रखना है। एंड दूसरा बेनिफिट क्या रहेगा इसमें आपको, इसमें बेनिफिट ये रहेगा आपको कि यहाँ पे किसी भी प्रकार का डीके नहीं होता, किसी भी प्रकार का डीके नहीं होता, कोई प्रीमियम डीके नहीं होगा, कोई शेयर का भाव एकदम से थोड़ी डीके होने लग रहा है भाई। एंड इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे वॉलेटिलिटी, आप मार्केट की वॉलेटिलिटी से बच जाओगे। जो एक मिनट मार्केट ऐसे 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 होता था ना, उस चीज़ से आप बच जाओगे कि एक मिनट मार्केट ऊपर जा रहा है, एक मिनट मार्केट नीचे जा रहा है, दो मिनट में ऊपर जा रहा है। क्योंकि अल्टीमेटली जब हम हमें जो चीज़ देखनी है, हमें देखना है भाई डे का चार्ट, यानी इंट्राडे में क्या चार्ट हुआ, हमें डे का चार्ट देखना है। ये रेड कैंडल एक दिन की है, ये ग्रीन कैंडल यहाँ पे देखो एक एक दिन की है। ये हमें जब भी चार्ट देखना है तो हम चार्ट देखेंगे स्विंग के लिए डेली टाइम फ्रेम का, बड़ा टाइम फ्रेम। तो डेली टाइम फ्रेम का हम चार्ट देखेंगे। तो डेली टाइम फ्रेम का अगर आप चार्ट देख रहे हो तो अगले आप 6 से 7 दिन के लिए ट्रेड ले रहे हो। पॉइंट समझना, जब आप एक सप्ताह का चार्ट देख के ट्रेड ले रहे हो तो अगले आप 7 से 8 वीक, 7 टू 8 वीक्स के लिए आप ट्रेड ले रहे हो। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप मंथली टाइम फ्रेम देखते हो तो आप कम से कम ये मान के चलो आप दो चार, दो चार पाँच सालों के लिए आप ट्रेड ले रहे हो किसी भी शेयर के अंदर, वो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टेक्निकल एनालिसिस इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पूरा डिटेल में जाना ना swing trading kya hota hai, कैसे प्रॉपरली काम करता है और कैसे आपको स्विंग के लिए स्टॉक सिलेक्शन करना है, तो आप इस वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताना कि भाई हाँ भाई हम सीखना चाहते हैं swing trading. और सबसे पहले कि भाई एक चीज़ मैं अब आपको बता दूं कि यहाँ पे आपका 5-10% की गेम होगी। ये नहीं है कि भाई पैसा डबल वाली स्कीम होती है स्विंग के अंदर। स्विंग के अंदर कभी ऐसा नहीं होता, बहुत रेयर चांसेस होते हैं। बट यहाँ पे जो हम एक्सपेक्टेड रखते हैं कि मान के चलो आपने 1 लाख रुपीस लगाया तो आप ये मान के चलो कि एक ट्रेड से आप 5 से छः हज़ार रुपीज़ प्रॉफिट आप मान के चलो, ठीक है। बट जब आप 5,000 रुपीज़ एक ट्रेड में लगा रहे हो पाँच हज़ार रुपये एक ट्रेड में लगा रहे हो तो उसका पाँच परसेंट या फिर अगर हम दस परसेंट की बात करें तो आप पाँच सौ हज़ार रुपये की बात करो भाई, पाँच सौ हज़ार रुपये प्रॉफिट की बात करो। अगर आपको ये जेन्युइन चीज़ समझ आ रही है, देखो ऑप्शंस में या फिर अदर ट्रेडिंग्स में काफ़ी अच्छा बेनिफिट होता है नो डाउट, बट वहाँ पे आपका रिस्क भी तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ना भाई। यहाँ पे रिस्क बहुत मिनिमम है, सबसे बड़ी चीज़ है। तो अगर आप सीखना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, तो आपके लिए पूरी डेडिकेटेड सीरीज़ या फिर डेडिकेटेड वीडियोज़ आपके लिए इस पर बना दी जाएगी। और यहाँ पे आपको स्टॉक सिलेक्शन भी, और इवन मैं खुद भी स्विंग करता हूँ, अगर आपको जानना है कि भाई आप कौन से शेयर्स में स्विंग कर रहे हो, आप कब एंट्री कर रहे हो, तो मैं उसके ऊपर भी डेडिकेटेड वीडियो हम एक्सेल शीट बना सकते हैं, तो उस पर हम आपको बता देंगे। तो आप बता देना अगर आपको जानना है, समझना है, और वीडियो को लाइक करना। मिलेंगे आपको दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।